शुक्रवार को मंडी में ब्रहामन सभाद्वारा भगवान परशुराम जेयनती बड़े ही हर्शुलास के साथ मराए गई ब्रहामन सभाद्वारा भगवान परशुराम जेयनती के उपलक्ष में सुंदर कांट पाठ का आयजन किया गया मंडी में शुक्रवार को भगवान परशुराम जियनती बड़े ही हर्शुलास के साथ मनाई गई हिमाचल प्रदेश ब्रामन सभा के अतिरिक्त महा सचिव बलबीर कुमार शर्मा ने बताया कि ब्रामन सभा द्वरा भगवान परशुराम जियनती के उपलक्ष में पोजन हवन यग्य वस्तुंदर कांड पाठ का आयजिन किया गया उन्होंने कहा कि संसकारों के अभाव में युवाव में नशे की प्रवेति पैदा हो रही है और इस प्रकार के आयजिनों का उदेश्य युवाव में संसकार की भावना उत्वण करना है ताकि समाज को नशामुक्त बनाया जासके आज का दिवस बड़ा सुलागे का दिवस है कि आज हम भुवान परशुराम जी जिनको भुवान विश्ण का अफदार कहा जाता है उनका जर्म उस्पमाना रहे हैं बड़ी कि उपदाम के साथ वह पहले पूजन हुआ हमन्याग हुआ कि बस्मिर्गार का पार चल रहा है इस हम यह मानते हैं कि यह हमारा यह प्रयास था कि इस सब्सकार हिंता की है चाहे वह नशाखोरी की है चाहे वह दूसरी प्रहिया है इन सब का हल जो है वह संसकारों में है और वहाल प्रचुराम ने इस बात के उपर जोर दिया कि जब तक बच्चों में युवावों में संसकार नहीं होंगी उसनों दाहिया पनवती रहेंगी प्रहमर सब यही काम कर रही है सबसे बड़ी बात ये कि वो उस वकत के एक महान करांतिकर योदा थे उनके जहिंद के उपर उन्होंने इस जत्रों उड़ाया वो आदिवासियों के लिए किसानों के लिए मजणों के लिए अर्शोष्टर में उड़ाया जिनकोंने मारा भी पाप में उल्जए हुए थे पाप में लगये थे समाज को तंक कर रहें परशान कर ले थे उस प्रकार के अदर्श परश्जों है वो कभी मरते रहीं वो आज भी रमण सब अभी उसी बातों को लेकर के ही ये पर्यास कर नहीं है एक वर्तमान समाज है नशामुक्तों जुवाओं में संस्कार पड़े और एक प्रकार से रामराजी का स्थापना यहां पर हो उसी के लिए ही रमण सब जो है वह पूरे जिला में पूरे प्रदेश मे और पूरे देश में करणत है और लगता ही है इस प्रकार से इनके वचारों का प्रचार होता रहा तो हम बहुत जल्दी कम सब नशामुक्तों समाज देने में सक्षम होंगे भगवान परशुराम जेयनती के मौके पर शद्धालों में खासा उत्साह देखने को मिला और शद्धालों ने बड़े ही हर्शोला से सुन्दर कांट पार्ट का शवन किया पीरोई पोर्ट के चनल